Hello friends, job alert channel में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको थंबनेल से पता लग गया होगा कि आज की जो वीडियो है वो Punjab subordinate selection service board के रिगार्डिंग है। उन्होंने अभी पीछे क्लर्क के जो फॉर्म ओपन किए थे, जैसे वो उनकी लास्ट डेट है जो वो EXTEND हो चुकी है। इससे बड़ी खुशखबरी की बात और कोई नहीं होगी, क्योंकि बहुत से बच्चों का अभी भी फॉर्म भरने वाला रह गया था, क्योंकि उनकी वेबसाइट में कुछ टेक्निकल एरर चल रहे थे, जिसके कारण बच्चों को पेमेंट में भी दिक्कत आ रही थी। बच्चों को अप्लाई करते वक्त भी बार बार आईडी लॉग <coughs> सॉरी बार बार आईडी लॉग आउट हो रही थी, जिसके कारण बच्चों को बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ा। तो आप क्या कर सकते हैं, आपको दिखा देते हैं। आप PSSSB का सिंपल गूगल में सर्च करेंगे, उसके बाद जो इसकी वेबसाइट है आपको सीधा प्रोवाइड करवा दिया जाएगा लिंक, वो कोई दिक्कत नहीं है। आप उनकी वेबसाइट पे जाओगे तो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन पे जाओगे। वैसे तो उन्होंने लास्ट डेट का एक रिगार्डिंग डाल दिया है, जैसे ये देखो आपको यहाँ दिखेगा कि 26/11/2021 तक डेट बढ़ा दी गई है, लेकिन आपको ऑफिशियली भी दिखा देते हैं। जैसे आप क्लर्क के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सतारह नंबर एडवर्टाइजमेंट है, अगर क्लर्क IT के लिए करना चाहते हो अठारह नंबर, क्लर्क अकाउंट्स के लिए करना चाहते हो तो उन्नीस नंबर। हर किसी की अलग अलग रिक्वायरमेंट है। इसके लिए सबसे पहली बात आपको जो ज़रूरी चीज़ है वो आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए 120 घंटे का, या आईएसओ सर्टिफाइड एक साल का या छः महीने का कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए, चलेगा। अगर आपकी ग्रेजुएशन में आपके पास कंप्यूटर है, मतलब ऐसा नहीं कि आपके पास एक सेमेस्टर में कंप्यूटर हो तो आपको कंप्यूटर है, नहीं, आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए, कंप्यूटर से ही ग्रेजुएशन होनी चाहिए। जैसे बीसीए वगैरह हो गई या बीएससी कंप्यूटर साइंस होती है, जो इन वेब जो भी बीटेक वगैरह होती है कंप्यूटर से, अगर ये ग्रेजुएशन है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है 120 घंटे वाले की। आप दोनों जगह वही कंप्यूटर वाला अपना ग्रेजुएशन को अपलोड कर सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं होगा। <clears throat> और जो बीकॉम जो इनका अकाउंट्स वाला है उसमें आपको बीकॉम दिखानी पड़ेगी, बीकॉम के अलावा आप किसी पर नहीं कर पाओगे। अब आप देखिए <coughs> पहले ये सारी बंद हो चुकी थी, अब देखो इनकी डेट बढ़ाकर 26 नवंबर, आपकी जो लास्ट डेट फिलिंग और सबमिशन की है वही बढ़ाकर 26 नवंबर 2021 5 बजे तक टाइम कर दिया गया है। तो मैं कैंडिडेट्स को आप यही कहूँगा कि आप जल्दी से जल्दी अपना आवेदन कर लें, ताकि बाद में आपको फिर से उन्हीं परेशानियों का सामना ना करना पड़े। तो आप देख सकते हैं लास्ट डेट है जो पेमेंट की 28 नवंबर 2021, यहाँ टाइम नहीं लिखा हुआ तो इसका मतलब ये नहीं कि आप जब तक मर्जी कर सकते हैं, इसको भी आप शाम के पाँच बजे तक ही मान के चलें, क्योंकि इनकी वेबसाइट पर मोस्टली यही चलता है कि 28 नवंबर 2021 का 5 पीएम ही होगा। तो आपको एक सबसे बड़ी बात इसमें कि पंजाबी टाइपिंग आना ज़रूरी है और टेंथ में आपके पास पंजाबी होना लाजमी है। अगर आपके पास टेंथ में पंजाबी नहीं है या आपको पंजाबी टाइपिंग नहीं आती, क्योंकि इसके लिए आपको पंजाबी टाइपिंग करवा कर देखी जाएगी, पंजाबी टाइपिंग के बिना <clears throat> आपका कुछ नहीं बनेगा। तो अच्छा, जो पीछे जैसे आप देखो यहाँ क्लर्क के लिए करोगे अप्लाई, तो यहाँ से आप <coughs> अपना फुल नेम भरोगे, फादर नेम भरोगे, कॉन्टैक्ट नंबर भरोगे, मेल आईडी भरोगे और डेट ऑफ बर्थ भरोगे। जैसे ही ये चीज़ें आप भर दोगे तो उसके बाद ये रजिस्टर्ड हो जाएगा। रजिस्टर के बाद आपके पास एक लॉगिन आईडी नंबर आएगा, जैसे P triple S B H one zero ऐसे कुछ करके इनका आईडी नंबर आएगा और जो पासवर्ड रहेगा वो आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी। डेट ऑफ बर्थ कैसे, बिना किसी <clears throat> बिना किसी स्लैश या हाइफन के, इन चीज़ों के बिना आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी। अच्छा, बच्चों को सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है जो पी ट्रिपल एस बी में कि जो हम पेमेंट कर रहे हैं जिस वक्त, उस पेमेंट के वक्त इन बच्चों को सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही है, क्योंकि पेमेंट सर्वर में थोड़ी सी इनके एरर चल रही है पेमेंट कलेक्ट करने में। तो आपको मैं दिखाना चाहूँगा, लेकिन अभी यहाँ कुछ इशू चल रहा है वेबसाइट का, तो शायद क्योंकि मैंने अपनी पेमेंट कर दी है इसलिए शायद पेमेंट का ऑप्शन शो ना हो, तो फिर भी यहाँ से देख लेते हैं, अगर शो हो जाता है तो सॉरी कि ये नहीं शो होगा। तो अभी मेरे पास किसी का पड़ा नहीं है अकाउंट, नहीं तो मैं आपको दिखा देता कि पेमेंट कैसे होगी। <clears throat> आपको कोई भी हेल्प चाहिए होगी हम आपको पेमेंट करने में भी हेल्प करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको बता देते हैं कि आप जब लॉगिन में जाओगे, लॉगिन जाने के बाद यहाँ आपको आईडी डालनी है, जो आपका पासवर्ड होगा वो आपका सिंपली डेट ऑफ बर्थ रहेगा। उसके बाद लॉगिन करोगे, लॉगिन करने के बाद जैसे देखिए मेरा पेमेंट हो चुका है तो इसने दिखा दिया कि पेमेंट हो गया, आप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड हो सकता है। एक चीज़ और ध्यान रखें, अगर आज आप तेईस तारीख को अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी पेमेंट छब्बीस को होगी या पच्चीस को होगी, और उसके बाद जो आपका एप्लीकेशन डाउनलोड होगा वो सत्ताईस को होगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप मान लो अगर छब्बीस को भी सबमिट कर रहे हो तो आपकी पेमेंट अट्ठाईस तक आराम से हो जाएगी, उसमें घबराने वाली बात नहीं है। तो अगर <clears throat> इनके पेमेंट वाले में जाकर क्या होता है, जो हमें ये हमारा लॉगिन आईडी मिला हुआ है ये डालना पड़ता है एंड में जाके ये वाला, और उसके साथ आपको पासवर्ड डालना है। लेकिन पासवर्ड का उन्होंने क्राइटेरिया लिखा हुआ है कि सिंपली आप जैसे आपका डेट ऑफ बर्थ है, <coughs> जैसे मान लीजिए आपका कोई भी डेट ऑफ बर्थ है, अब यहाँ शो नहीं होगा क्योंकि ये इनकी प्राइवेसी है, तो मैं आपको बता देता हूँ वहाँ क्या दिक्कत आती है। आपका डेट ऑफ बर्थ मान लो जीरो पाँच जीरो सात उन्नीस सौ छियानवे है, तो आपको ऐसे डेट ऑफ बर्थ लिखना है। लेकिन वहाँ कुछ टेक्निकल एरर चल रहे हैं, तो अगर आपका सिंपली डेट ऑफ बर्थ बनने के बाद पेमेंट सर्वर पर अगर चल जाए तो ठीक है, नहीं तो पेमेंट सर्वर पर आप क्या करोगे, जीरो पाँच स्लैश डाल के जीरो सात स्लैश डाल के वन डबल नाइन सिक्स ऐसे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं, तो वो आईडी आपकी उठ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, आपकी पेमेंट सक्सेसफुल होगी। क्योंकि मैंने भी ऐसे ही डाला था, क्योंकि मेरे भी पेमेंट का इशू चल रहा था, तो हमारे भी पेमेंट हमने ऐसे ही डाली है। तो ये देखिए हमारा सक्सेसफुल हो चुका है, तो हमारी सारी डॉक्यूमेंट्स चढ़ चुके हैं। तो ध्यान आपको ये रखना है कि आपको जो भी डिटेल भरनी है बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट और बिल्कुल एक्यूरेट भरनी है। तो सबसे बड़ी खुशखबरी यही है कि पंजाब बोर्ड की क्लर्क की जो पेपर की अपने लास्ट डेट थी वो एक्सटेंड हो चुकी है, इनका सिलेबस भी बाकायदा आ चुका है। तो आपको सिलेबस भी अगर चाहिए हो तो हम उस पर वीडियो बना देंगे, अगर कहोगे तो हम आपको पूरा डिटेल में वो सिलेबस एक्सप्लेन कर देंगे। तो अगर सिलेबस में भी हेल्प चाहिए हो तो बता सकते हैं।
तो उन्होंने सिलेबस भी जारी कर दिया है। जैसे कि पिछली बार 45 नंबर की जीके थी, लेकिन इस बार जीके को 40 में कर दिया गया है। इस बार मैथ रीजनिंग जोड़ दिया गया और इसके साथ एक खास और चीज़ जोड़ दी गई है। पहले जो नॉर्मल 120 क्वेश्चन दो घंटे टाइम मिलता था, लेकिन अब उसके लिए टाइम घटाकर 90 मिनट कर दिया गया। तो थोड़ा सा टफ होगा कंपटीशन, तो थोड़ा सा आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है अपने अकॉर्डिंग, और आपको टाइपिंग आती होनी ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, इतनी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी कि इसकी डेट बढ़ा दी गई है। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब करवाएं चैनल, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए, क्योंकि बेल आइकन का बटन दबाया होगा तो आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। आपको कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो हम अपना नंबर प्रोवाइड करवा रहे हैं, आप उस पर भी हेल्प ले सकते हैं। अगर आपको इसके रिगार्डिंग सिलेबस चाहिए तो वो भी बता देंगे। और सबसे बड़ी बात ये है कि जो PSSSB paper लेना है, इन्होंने पहले ही टेंटेटिव डेट्स जारी कर दी हैं कि हम फर्स्ट या सेकंड वीक दिसंबर में लेंगे। तो आप मान के चलो अगर डेट एक्सटेंड हुई है तो थोड़ा सा मान सकते हैं कि 10 दिसंबर के बाद बाद इनका पेपर आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। सो तैयारी के लिए टाइम भी कम है, आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखें, ठीक है। Okay, have a good day to all of you candidates. Thank you.